साथियों नमस्कार, जय हिंद। एक बार आप सभी का फिर से स्वागत है Azad CGPSC academy के इस मंच पर। आज ये थंबनेल जैसा आप लोगों ने देखा कि मैं आप लोगों को छत्तीसगढ़ के भांचा राम की राम कथा सुनाने वाला हूँ, जो कि डॉक्टर मन्नूलाल यदुकृत दंडकारण्य रामायण और डॉक्टर हेमू यदुकृत छत्तीसगढ़ पर्यटन में राम वनगमन पथ, इन दोनों को आधार करके उनके जो स्थल रहे, जो यहाँ से संबंधित रहे, उन सभी का मैं यहाँ पर आप लोगों से डिस्कस करने वाला हूँ। इसकी जो ऑथेंटिक डेटा है वो हमको छत्तीसगढ़ अस्मिता प्रतिष्ठान के पांचजन्य यदु जी से मिला है। पांचजन्य यदु जी वर्तमान में छत्तीसगढ़ अस्मिता प्रतिष्ठान, जो कि डॉक्टर मन्नूलाल यदु और इस पूरे शोध, हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में राम वनगमन शोध हुआ, उस शोध संस्था, उस शोध के पीछे जो प्रमुख संस्था कार्यरत थी, उस संस्था का नाम था छत्तीसगढ़ अस्मिता संस्थान, है ना, प्रतिष्ठान। तो उस प्रतिष्ठान के वर्तमान संरक्षक श्री पांचजन्य यदु जी, उनसे मुझे सारे डेटा प्राप्त हुए हैं और उसी को मैं आप लोगों की परीक्षा के लिहाज से एक साथ करके उनके दिए इन्फॉर्मेशन और जो परीक्षा में आते हैं वो सारी चीज़ों को एक साथ करके एक वीडियो बना रहा हूँ। ये आप लोगों के पेपर की CGPSC प्री 2023 के पॉइंट ऑफ व्यू से बना रहा हूँ, लेकिन ये आने वाले समय में जब जब रामायण काल का इतिहास पढ़ा जाएगा या बताया जाएगा उस समय पे ये सारी चीज़ें इम्पोर्टेंट हो जाएंगी। तो आने वाले हिस्ट्री के लिए, आने वाले समय के लिए भी ये इम्पोर्टेंट रहेगा। जो लोग अभी पहले वर्ष की तैयारी में हैं उनके लिए तो ये ये पॉइंट बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। और इसके साथ साथ जो रामायण काल का इतिहास है हमारे लिए, वो इस वर्ष पूरे पूरे वर्ष आने वाले परीक्षाओं के लिए सबके लिए इम्पोर्टेंट है। तो ये यूट्यूब में आप लोगों के लिए राम कथा है, जो कि सीधे सीधे इन पुस्तकों के आधार पर मैं आप लोगों के सामने प्रस्तुत कर रहा हूँ। मेरा नाम है युगल किशोर, ठीक है ना। चलिए तो आरंभ करते हैं आज का अध्याय। आज के अध्याय में सबसे पहले आज आप लोगों ने देखा है कि कल हमारे पास क्या हुआ है। रामलला जी के भव्य प्रतिमा का इनॉग्रेशन हो गया है, इनकी प्राण प्रतिष्ठा हो गई है, है ना। रामलला की प्रतिमा का क्या हो गया भाई, प्राण प्रतिष्ठा हो गया है। ये इनकी कौन सी प्रतिमा है, मैंने कल अपने वीडियो लेक्चर में आप लोगों को बताया था। सुबह मैंने रामलला की प्राण प्रतिष्ठा से संबंधित एक वीडियो डाला था, तो उससे उसी में मैंने बताया था कि ये इनके बाल रूप का विग्रह है, है ना, बाल रूप की प्रतिमा है ये। ये प्रतिमा कहाँ स्थापित की गई है, राम मंदिर के भूगर्भ में। भूगर्भ में, भूगर्भ जो कि उनका प्रथम तल। राम मंदिर में कुल तीन तल होने वाले हैं, जिनमें से भूगर्भ में पहली जो मूर्ति स्थापित की गई है वो बाल रूप की प्रतिमा है। अब इसके ऊपर का जो कंस्ट्रक्शन कार्य होगा उसमें धीरे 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 राम दरबार और सारी चीज़ें होंगी। तो यहाँ पर मैं आप लोगों को पूरा राम भगवान के अभी जो भी रिलेटेड जो सारी चीज़ें हैं उसको बता देता हूँ।
ये मैं कल ही बता चुका हूँ कि कल जो दिनांक था वो था पौष शुक्ल द्वादशी विक्रम संवत दो हज़ार दो हज़ार अस्सी, है ना। यहाँ बाल रूप नूतन विग्रह को राम जन्मभूमि पर भूतल में बने गर्भगृह में विराजित किया गया, ठीक है ना। ये मैंने आपको कल ही बता दिया है। अब मैं आज की चीज़ें बताता हूँ। आज जो चीज़ें आप लोगों के लिए कुछ नहीं है वो मंदिर नागर शैली में निर्मित है, ये मैंने कल बता चुका हूँ। मंदिर की लंबाई 380 फुट, चौड़ाई 250 फुट और ऊंचाई एक सौ इकसठ फुट। कल मैंने एक इंग्लिश का एक पेज डाला था, उसमें ये सारी चीज़ें लिखी हुई थी। मंदिर तीन मंजिला है, ये भी मैं बता चुका हूँ। प्रत्येक मंजिल की ऊंचाई 20 फुट है और कुल तीन सौ बयानवे खंभे और चौवालीस दरवाजे हैं। आ, कला और संस्कृति के लिहाज से ये इम्पोर्टेंट हो जाता है, ठीक है। भूतल में प्रभु श्री राम के बाल रूप का विग्रह है और प्रथम तल में गर्भगृह श्री राम दरबार है। और जो शीर्ष जो तल होगा वो केवल और केवल किसके कार्य आएगा? राम मंदिर के, ओ, उसके उसमें मतलब शिखर के कार्य आएगा, ठीक है। फिर आप लोगों को देख रहे हैं कुल पांच मंडपों की स्थापना की गई है। पांच मंडप कौन कौन से हैं आप लोगों को यहाँ मंदिर का एक दो तीन चार इस प्रकार से दिख रहा है, इधर पाँच इधर पाँच ऐसा है, है ना, चार और पाँच इस प्रकार से। तो ये पांच मंडप कौन कौन से हैं? एक है नृत्य मंडप, एक है रंग मंडप, एक है गूढ़ मंडप जिसे सभा मंडप भी कहा जा रहा है, एक है प्रार्थना मंडप और एक है कीर्तन मंडप। इन मंडपों में अलग अलग कार्यक्रम होगा, ठीक है। खंबे दीवारों में देवी देवताओं की मूर्तियों की कलाकृति की गई है। ये तो आप सभी ने कल रामलला के जो प्राण प्रतिष्ठा प्रोग्राम है उसमें देखा होगा, ठीक है ना। प्रवेश से पूर्व बत्तीस सीढ़ियाँ हैं जिनकी ऊंचाई कुल सोलह दशमलव पाँच फीट है, जिसे चढ़कर जिसे चढ़कर सिंह चढ़कर सिंह द्वार से होगा। प्रवेश जो द्वार है वो सिंह द्वार कहलाएगा, ठीक है। ये चीज़ हो गया। सामने वहाँ पर आप लोगों ने देखा होगा कल की उसमें कि वहाँ पर सिंह द्वार, सिंह की मूर्ति बनाई गई है दोनों ओर सीढ़ियों में, तो वो सिंह द्वार कहलाया। और बाकी चारों ओर आयताकार परकोटा जिसकी लंबाई 732 मीटर, चौड़ाई 4.2 मीटर और परकोटे के चार कोनों पर चार मंदिर, भगवान सूर्य, शंकर, गणपति और देवी भगवती। मतलब मुख्य मंदिर बीचों बीच है, मुख्य मंदिर बीचों बीच है। परकोटा मतलब होता है बाउंड्री, तो बाउंड्री वॉल में देखो, बाउंड्री वॉल में क्या क्या बन रहा है। बाउंड्री वॉल में बन रहा है एक साइड सूर्य का मंदिर, एक साइड शंकर का मंदिर, एक साइड गणपति का मंदिर और एक साइड देवी भगवती का मंदिर। इसके बाद लिखा है परकोटे की दक्षिणी भुजा भुजा में पर दक्षिणी भुजा में हनुमान एवं उत्तरी भुजा में अन्नपूर्णा माता का मंदिर है। और ये मंदिर किस ओर है? मंदिर पूर्वमुखी है। तो सपोज अगर ये ये नॉर्थ है तो ये क्या होगा, ईस्ट होगा। तो मंदिर इस तरीके से बना है, है ना, ये मंदिर है। तो मंदिर के ये ईस्ट है, ये ईस्ट वे ईस्ट में है। तो कह रहे हैं कि दक्षिणी भुजा में हनुमान और उत्तरी भुजा में अन्नपूर्णा माता का मंदिर होगा। तो ये जो मंदिर होगा ये किसका होगा भाई, अन्नपूर्णा माता का। और ये जो होगा ये किसका होगा, बजरंगबली का होगा, है ना, हनुमान जी का। ये बजरंगबली का मंदिर है। उत्तर और दक्षिण की बात हो गई। अब पूर्व में आपको पूर्वामुखी मंदिर है ये, तो ये मंदिर कुछ इस तरीके से है आप लोगों का, ठीक है। और मंदिर के समीप जो और सारी चीज़ें हैं और बाकी चारों ओर देखो आप लोगों को चार कोनों में और क्या बोला गया है, इन चार लोगों की प्रतिमा, ठीक है। ये मंदिर के चार कोनों में चार लोगों की प्रतिमा। तो ये जब आप लोगों को मंदिर की शैली पढ़ाई जाती है तो मंदिर की शैलियों में एक शैली पढ़ते हैं पंचायतन शैली। पंचायतन शैली किसे कहते हैं, जब किसी मंदिर परिसर में चारों कोनों पर अलग-अलग मंदिर हो और बीच में मुख्य मंदिर हो तो वो जो शैली है मंदिर की वो क्या कहलाती है, पंचायतन शैली। तो ये पंचायतन शैली मंदिर की नागर शैली का एक पार्ट है, ठीक है ना। ये नागर शैली का एक पार्ट है, पंचायतन शैली मंदिर की कोर पार्ट में आ जाता है, जो कलाकृति है उसके अंदर चला जाएगा, है ना। तो ये वाला चीज़ हुआ। जो मुख्य मंदिर है वो नागर शैली में निर्मित है और जो पूरा मंदिर परिसर है वो नागर जो पंचायतन शैली का मंदिर है, है ना। अब इसी को आगे देखते हैं। मंदिर के समीप पौराणिक काल का सीता कूप भी है, इसके बारे में भी जिक्र किया गया है। श्री राम मंदिर परिसर में प्रस्तावित अन्य मंदिर जो हैं इसमें सप्त ऋषि की सप्त ऋषि का मंदिर है। किसका मंदिर है? सप्त ऋषि का मंदिर है। सात ऋषि कौन कौन है यहाँ पे लिख दिए हैं, वाल्मीकि, वशिष्ठ, विश्वामित्र, अगस्त। ये यहाँ पे केवल चार ही का वर्णन है, बाकी सप्त ऋषि का वर्णन होगा। ऐसा मैंने कल क्या बोलते हैं जो वहाँ पर चंपत राय जी जो इस मंदिर कमेटी के महासचिव हैं, जो सचिव हैं, उन्होंने जब अपना व्याख्यान दिया तो उन्होंने कहा कि सप्तऋषि के मंदिर यहाँ पे निर्मित किए जाएंगे, तो ये सप्तऋषि के मंदिर का वो है, है ना। इसके साथ साथ निषाद राज निषाद राज की एक मंदिर बनेंगे और एक माता सबरी, है ना, माता सबरी का मंदिर बनेगा। और किसका मंदिर बनने वाला है? और बनने वाला है देवी अहिल्या का। माता सबरी के साथ साथ देवी अहिल्या का मंदिर बनने वाला है, ठीक है। तो ये आप लोगों को मंदिर याद रखना, सप्तऋषि, माता सबरी और देवी अहिल्या का। माता सबरी से संबंधित है छत्तीसगढ़ का शिवरी नारायण। जब राम कथा शुरू होगी तो मैं वो चीज़ बताऊंगा, ठीक है। और देखो दक्षिण पश्चिम भाग में नवरत्न कुबेर टुबेल कुबेर टीले पर शिव मंदिर का जीर्णोद्धार किया जाएगा और राम भक्त जटायु की राज प्रतिमा का स्थापन किया जाएगा, स्थापना की जाएगी। तो ये जटायु राज की प्रतिमा का स्थापना की जा चुकी है, कल चंपत राय जी ने इसको बताया है, है ना। तो जटायु राज की प्रतिमा का स्थापना हो चुका है, ठीक है।
तो ये ध्यान रखना है। जटायु राज की जो स्थापना है वो किसके ऊपर की गई है? कुबेर टीले के ऊपर की गई है, ठीक है ना, कुबेर टीले के ऊपर। तो ये था राम मंदिर से रिलेटेड। कल मैंने कहा था कि बीच में अगर कुछ अपडेट होता है तो मैं बताऊंगा उससे रिलेटेड। तो ये वीडियो में अब हम आज के विषय में चलते हैं। आज के विषय है हमारा छत्तीसगढ़ में रामायण काल से संबंधित। छत्तीसगढ़ के रामायण काल का इतिहास आप लोग पढ़ते हैं। भारत के इतिहास में रामायण काल नहीं पढ़ा जाता है, लेकिन छत्तीसगढ़ के इतिहास में रामायण काल को पढ़ना ही पड़ता है, है ना। रामायण काल के छत्तीसगढ़ से बहुत सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं। तो छत्तीसगढ़ में रामायण काल आप लोगों के लिए मैं एक बार बता दे रहा हूँ। इस पूरे रामायण काल में दो चीज़ों का आधार बनाया है मैंने। वो दो चीज़ों का आधार क्या है? डॉक्टर मन्नूलाल यदु जी की दंडकारण्य रामायण और डॉक्टर हेमू यदुकृत छत्तीसगढ़ पर्यटन में राम वनगमन पथ, इन दो पुस्तकों के आधार पर मुझे जो डेटा मिले उन डेटा और कुछ इतिहास के पन्नों से उठाकर मैं आप लोगों को बता रहा हूँ, ठीक है ना। तो फिलहाल इतिहास का पार्ट है, जो चीज़ें आप लोगों को नॉर्मल हर पुस्तक में मिल जाती हैं। तो सबसे पहले हम क्या जानते हैं कि छत्तीसगढ़ का प्राचीनतम नाम क्या है, रामायणकालीन नाम क्या है, है ना। रामायण काल, छत्तीसगढ़ में रामायण काल को यदि हम देखें तो छत्तीसगढ़ का रामायणकालीन नाम क्या था? दक्षिण कौशल। दक्षिण कौशल। दक्षिण कौशल क्यों हुआ? सरयू नदी के उत्तर जो स्थिति थी वो दक्षिण कौशल, जो उत्तर कौशल थी, और उसके नीचे जो विंध्याचल के नीचे का हिस्सा क्या कहलाया? दक्षिण कौशल। दक्षिण कौशल की राजधानी क्या कहलाई? कुशस्थली। दक्षिण कौशल की राजधानी कुशस्थली, ठीक है ना। यहाँ की भाषा क्या है? यहाँ की भाषा प्राचीनतम भाषा, बहुत बार पूछा गया है प्रश्न, दक्षिण कौशल की भाषा क्या थी? तो दक्षिण कौशल की भाषा थी क्या? कोशली, ठीक है ना, कोशली। ये छत्तीसगढ़ की प्राचीन भाषा कोशली थी। ये प्रश्न कई बार पूछ चुका है, याद रखना है इस चीज़ को, ठीक है। इसके बाद फिर आप लोगों को इसी समय में रामायण काल में बस्तर का नाम क्या था? बस्तर का नाम क्या था? दंडकारण्य। बस्तर का नाम दंडकारण्य था। और इसी दंडकारण्य को, इसी दंडकारण्य पर जब शोध हुआ तो छत्तीसगढ़ में जब डॉक्टर मन्नूलाल यदु जी ने अपनी किताब लिखी तो उसमें उन्होंने दंडकारण्य रामायण का उपयोग किया, है ना। दंडकारण्य कांड जो है उस कांड से रिलेटेड रामायण का उपयोग किया और वहाँ पर स्थलों का उन्होंने जिक्र किया। उनकी अलग अलग कृतियाँ हैं, बहुत सारी कृतियाँ हैं, सारी कृति मैं आज आपको बताऊंगा, ठीक है। इसके बाद फिर आप लोगों को दंडकारण्य के बारे में कुछ चीज़ें पता है। दंडकारण्य क्या है? दंडकारण्य के बारे में एक किंवदंती क्या है कि ये इक्ष्वाकु के पुत्र दंड का क्या था, राज्य था, है ना। इक्ष्वाकु के पुत्र दंड का राज्य था। और क्या हुआ कि इन्हीं के राज्य के कारण इसको क्या कहा गया है? दंडकारण्य कहा गया है।
आगे चलकर आप लोगों को देखने को मिलता है कि दक्षिण कौशल में राजा हुए राजा भानुमंत। दक्षिण कौशल के राजा कौन हुए? राजा भानुमंत। भानुमंत की पुत्री कहलाई भानुमती, ठीक है ना, भानुमति। और विवाह उपरांत इनका विवाह हुआ जो अयोध्या के राजा दशरथ, है ना, इनका विवाह हुआ अयोध्या के राजा दशरथ से, और ये कहलाई क्या, भानुमति कहलाई फिर कौशल की कौशल्या, ठीक है। हमारे यहाँ छत्तीसगढ़ में एक अच्छा प्रचलन है कि हम जो महिला जिनका विवाह होता है, ये आज भी ये प्रचलन आप लोगों को देखने को मिलता है, है ना। तो छत्तीसगढ़ में ये चीज़ होता है कि आप जैसे सपोज़ किसी गांव से कोई महिला शादी करके अपने ससुराल आई है, तो मान लीजिए कोई यदि महिला रायपुर की है तो उसे हम, उसे यदि उसके नाम से नहीं पुकारा जा रहा है तो उसे एक अन्य नाम दिया जाता है, उसके नाम के इतर एक नाम दिया जाता है, वो कहा जाता है रायपुरहिन, है ना, रायपुरहिन। तो ये आप लोगों को उनके मायके से संबंधित नाम दिया जाता है महिलाओं को, छत्तीसगढ़ में ये परंपरा रही है, है ना। तो ये कौशल्या इसी से संदर्भित था। कौशल्या कौशल की लड़की थी, है ना, कौशल देश की रहने वाली थी, कौशल देश की राजकुमारी थी, तो उन्हें क्या कहा गया, कौशल्या। और यही चीज़ आगे चलकर क्या कहलाया हिंदी में, कौशल्या। कौशल्या बनी माँ, प्रभु श्री राम की माता, ठीक है, ये चीज़ हुआ। अब माता कौशल्या से संबंधित हमारे पास एक स्थल है जिसका नाम है चंदखुरी। ऐसा माना जाता है कि माता कौशल्या, माता कौशल्या का जन्म अर्थात भानुमति, है ना, माता कौशल्या का जन्म कहाँ हुआ है, चंद्रखुरी में हुआ है, चंदखुरी में। कुछ दिन पहले हरिभूमि में छपे एक लेख के अनुसार चंदखुरी का जो चंद है ये रामचंद्र के चंद्र से लिया गया है और खुर इसलिए, खुर गाय के खुर से आया है, है ना। ये गाय के जो पैर होता है, गाय का जो इस तरीके से पैर होता है, उसके नीचे में आप लोगों ने देखा है उसका नाखून होता है, उस नाखून को कहा जाता है खुर। उस खुर से इस खुर का इस, इस खुर को संबद्ध किया गया है, है ना। इसकी ऐतिहासिक प्रामाणिकता को मैं क्लेम नहीं करूंगा, जो पेपर में छपा था हरिभूमि, हरिभूमि एक पत्रिका है, है ना। तो आप लोगों को ये चीज़ मानना नहीं है, बाकी मैं एक छोटी सी स्टोरी मिली तो मैं पढ़ लिया था, इसीलिए बता दे रहा हूँ। तो ये चंद्रखुर इसके नाम से, इन्हीं के नाम से ये सारी चीज़ें चली, है ना। चंदखुरी का नाम चंद्रखुरी क्यों पड़ा, ये चीज़ आप लोगों को बता रहा हूँ मैं। तो चंद रामचंद्र के चंद्र से चंद्र और खुर गाय के खुर, चूँकि वो यहाँ पर ये उनका ननिहाल है, वो यहाँ पर उस समय पे गायों के साथ खेले, तो ये उस, उस धूल में खेले, उस धूल में सने, तो ये चंद्रखुरी, ठीक है ना।
इसलिए इस जगह का नाम क्या हुआ भाई? चंद्रखुरी। ननिहाल में हर कोई अपनी नानी नाना गांव गया होगा। अब ये नाइन्टीज़ के बच्चों का ये पूरा ट्रेंड रहा है नानी नाना के गांव वाला। आजकल के बच्चे नानी नाना के गांव नहीं जाते हैं, ठीक है ना, वो अपने मोबाइल में अपना टाइम पास कर लेते हैं। तो ये हुआ चंद्रखुरी। माता कौशल्या का जन्म कहाँ हुआ था? चंद्रखुरी में। इसके बाद फिर इन्हीं की स्मृति में उन्नीस सौ तिहत्तर में, उन्नीस सौ तिहत्तर, वर्ष उन्नीस सौ तिहत्तर में कौशल्या में, कौशल्या माता की मन, कौशल्या माता की स्मृति में क्या बनाया? कौशल्या मंदिर बनाया, है ना। कौशल्या मंदिर कहाँ बना है? चंदखुरी में बना है। कौशल्या मंदिर कहाँ है? चंदखुरी में बना है। और ये विश्व का एकमात्र ऐसा मंदिर है, विश्व का एकमात्र ऐसा मंदिर, ठीक है ना, एकमात्र ऐसा मंदिर जहाँ पे माँ कौशल्या अपने सुपुत्र और माँ कौशल्या अपने सुपुत्र श्री राम को किस में लिए हुए है? गोद में लिए हुए है, है ना। श्री राम को किस में लिए हुए है? गोद में लिए हुए है। ये चीज़ ध्यान रहेगा। ये इनकी स्टोरी है कहाँ की? चंद्रखुरी की। अब इसी चंद्रखुरी को जब आए 2018 में हमारे पास एक नए मुख्यमंत्री के रूप में भूपेश बघेल जी, तो उन्होंने इस चंद्रखुरी का नाम चेंज कर दिया और बोला इसे क्या, इस चंद्रखुरी को अब वर्तमान में नाम है माता कौशल्या धाम, माता कौशल्या धाम चंदखुरी, ठीक है। अब ये चंदखुरी का नाम ये हो चुका है, माता कौशल्या धाम चंदखुरी। तो इसका नाम परिवर्तित किया गया था, इसके लिए बाकायदा गजेटियर जारी किया गया था, जो इसको अपने मतलब राजपत्र में हमने इसको प्रकाशित करवाया है। तो ये अब राजपत्रित नाम है। अब गांव का नाम चंदखुरी नहीं होके क्या हो गया है? माता कौशल्या धाम चंदखुरी, याद रहेगा। अब चलते हैं वाल्मीकि रामायण के महाकाव्य रामायण के अनुसार और भारत में लिखे बहुत से अलग अलग रामायणों के अनुसार रामायण की काल अवधि पर। रामायण की का रामायण के अगर हम पूरे प्रसंग को चर्चा करें तो रामायण में भगवान श्री राम को, भगवान श्री राम के लिए माँ कैकेयी ने अपने पति श्री दशरथ जी से चौदह वर्ष का वनवास मांगा। कितने वर्ष का? चौदह वर्ष का वनवास। वनवास अर्थात वन में उन्होंने जब वास किया, ठीक है ना, चौदह वर्ष का वनवास मांगा। इस चौदह वर्ष के वनवास की अवधि में प्रभु श्री राम मतलब राम, राजा राम, उस समय वहाँ से अयोध्या से निकलकर पूरे भारत में उन्होंने, पूरे भारत के उन्होंने चौदह मतलब जंगलों में उन्होंने चौदह वर्ष बिताने थे, ये चीज़ था, ठीक है। अब चौदह वर्ष जो बिताए उसमें से सभी अट्ठारह पुराण, जिन अट्ठारह पुराणों का मैं जिक्र करता हूँ, अट्ठारह पुराणों और अनेक रामायणों से, है ना, अट्ठारह पुराणों और अनेक रामायण ग्रंथों से। अब चूँकि श्री यदु जी से मुझे बहुत सारी जानकारी मिली तो उन रामायणों का मतलब उन सारे ग्रंथों को मैं एक साथ संकलित नहीं कर पाऊँगा, उतना सारी चीज़ों को मैं एक साथ बता नहीं पाऊँगा, है ना। चूँकि उनके पास बहुत बड़ी लाइब्रेरी है जिसकी वो स्टडी करते रहते हैं, वो आज भी पुराणों पे स्टडी करते हैं, ऐसा उन्होंने मुझे बताया, है ना। तो जो पुराण हैं, इन पुराणों के बारे में यदि हम देखें तो इन पुराणों अट्ठारह पुराणों और अनेक अलग अलग रामायणों से, जो जिन रामायणों के जिक्र मैंने आप लोगों को कल सुबह किया था अपने प्राण प्रतिष्ठा समारोह के सीरीज़ में, ठीक है ना, अनेक रामायणों से उन्होंने इस तर्क पर पहुँचे, इस तथ्य में पहुँचे कि राम जी ने यहाँ पर बारह वर्ष इन हमारे छत्तीसगढ़ के जंगलों में बिताया है। बारह वर्ष अपने वनवास के बारह वर्ष हमारे छत्तीसगढ़ के जंगलों में बिताया है, है ना, छत्तीसगढ़ के वनों में बिताया है, ठीक है। ये चीज़ समझ आया। इस बारह वर्ष के छत्तीसगढ़ के उनके वनवास में उन्होंने असंख्य अलग अलग कार्य किए हैं। इन सभी कार्यों की जो उल्लेख हैं वो अलग अलग पुराणों में आप लोगों को और रामायण के अलग अलग जो रामायण हुए उन सभी में आप लोगों को देखने को मिलता है। तो उसी रामायण के कुछ अंश जो छत्तीसगढ़ रामायण के नाम से डॉक्टर मन्नूलाल यदु जी ने एक कृति लिखी, जिस कृति का मैं आप लोगों को फ़ोटो दिखाना चाहूँगा। ये ग्रंथ मुझे उनके संकलन से मिले हैं। ये जैसे आप लोग देख पा रहे हैं, ये है छत्तीसगढ़ की रामायण, ये उसका ओरिजिनल बुक है, है ना, डॉक्टर मन्नूलाल यदु जी। छत्तीसगढ़ की रामायण दंडकारण्य कांड डॉक्टर मन्नूलाल यदु कृत, है ना, शोध है पूरे के पूरे अयोध्या कांड, राम कथा। आप लोगों को डॉक्टर मन्नूलाल यदु की जो तीन चार पुस्तकों पर मेरी जो चर्चा हुई कल, उसके अकॉर्डिंग मैं आप लोगों को सारी चीज़ें देख बता रहा हूँ, है ना। तो ये उसके ओरिजिनल बुक्स हैं, ये उनके पास अभी भी रखे हुए हैं। अगर आप इसको देखेंगे तो आपको दंडकारण्य कांड और इस छत्तीसगढ़ रामायण से आप लोगों को बहुत कुछ देखने को मिल जाएगा, है ना। इसी छत्तीसगढ़ रामायण से बहुत सी चीज़ें आई हैं। तो छत्तीसगढ़ रामायण हो गया, दंडकारण्य रामायण हो गया, छत्तीसगढ़ पर्यटन में राम वनगमन हो गया डॉक्टर हेमू यदु की, इन सभी पुस्तकों को एक साथ संकलित करने का कार्य जो हुआ वो कार्य हुआ डॉक्टर हेमू यदु जी के द्वारा। इसमें पुस्तकों का जो ग्रंथों का जो सहयोग था, वो ग्रंथों का सहयोग डॉक्टर मन्नूलाल यदु जी की ग्रंथ उसका आधार बनी, ठीक है। इस पूरे उसमें अब छत्तीसगढ़ के बारह वर्ष जो रहे, इस बारह वर्ष के वनवास को हम यदि देखें तो उनके अलग अलग स्टॉपेज को हम जानते हैं। जैसा कि आप जानते हैं कि छत्तीसगढ़ सरकार छत्तीसगढ़ राम वनगमन पथ, है ना, छत्तीसगढ़ सरकार छत्तीसगढ़ में राम वनगमन पथ या फिर राम सर्किट बोलते हैं जिसको, राम वनगमन राम वनगमन पथ इस योजना को संचालित कर रही है, इस योजना को संचालित कर रही थी, अभी भी ये चीज़ कंटिन्यू रहेगा ही मेरे हिसाब से। तो इसको, इसके लिए हमने चुना था इक्यावन स्थलों को, है ना। इक्यावन स्थलों का चयन हमने किया था आरंभिक तौर पर, और इसके बाद फिर इसकी शुरुआत जो हुई राम वनगमन पथ की शुरुआत हमने कब की है? हमने की है 22 नवंबर 2019। 22 नवंबर 2019 को राम वनगमन पथ के पहली जो इस वो है आ, क्या बोलते हैं, पहला स्थल कौशल्या माता मंदिर का यहाँ पर इनॉग्रेशन किया गया। इसकी घोषणा पहले ही हो चुकी थी। इसका पहला जो स्थल है वो 22 नवंबर 2019 को कौशल्या माता मंदिर के उद्घाटन के साथ ये औपचारिक रूप से शुरू हो गया, ठीक है ना। तो राम वनगमन पथ में आपको टोटल इक्यावन स्थल का चयन किया गया। तो मैं आप लोगों को इक्यावन स्थल भी बताऊंगा, लेकिन उसके पहले हम जो छत्तीसगढ़ में जो जिन नौ स्थलों को राम वनगमन पथ के तहत पहले प्रमुखता से जिन्हें डेवलप किया जा रहा है उन जगहों की चर्चा करते हैं। तो सबसे पहले मैं बात करता हूँ छत्तीसगढ़ के सबसे पहला जो स्थल है वो ना उस जगह का नाम है सीतामढ़ी हरचौका। क्या है? सीतामढ़ी हरचौका। यह वर्तमान के मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर इस जिले में स्थित हो गया है। अब पहले ये कोरिया में था, अब ये मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर का हिस्सा है। श्री पांचजन्य यदु जी कहते हैं कि ये वो जगह है जहाँ पर पहली बार यहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है रामद्वार, है ना। रामद्वार आप लोगों को देखने को मिलता है। ये आप लोगों को एमपी और सीजी का बॉर्डर है। एमपी सीजी बॉर्डर में आप लोगों को रामद्वार देखने को मिलता है। वहाँ पर राम का पूरा एक द्वार बना हुआ है, ऐसा यदु जी बताते हैं। और इसके साथ साथ वहाँ पर बहुत सारी अलग अलग चीज़ें हैं, है ना। तो अलग अलग चीज़ों में आप लोगों को यहाँ पर जो पहली बार आए तो यहाँ पर जो चौका है, ये चौका इसलिए है क्योंकि वहाँ पर सीता रसोई वगैरह भी है, है ना। सीता रसोई का जिक्र भी उन्होंने किया और भी बहुत सारी जगहों का जिक्र किया। तो सीता रसोई उसमें से बहुत प्रमुख है जो आप लोगों के पेपर में पूछा गया है, ठीक है ना। इसके साथ साथ यहाँ पर नौ कक्ष, नौ कक्ष विभिन्न अलग अलग जहाँ पर मंदिरों का भी, जहाँ पर मंदिर वगैरह भी बने हुए हैं, है ना। शिव की, शिव की जो प्रतिमा है वो भी स्थापित की गई है। इसमें शिव प्रतिमा वगैरह की स्थापना की गई है और सीता रसोई के नाम से इस जगह को जाना भी जाता है, ठीक है। तो ये पहला जगह है कौन सा? सीतामढ़ी हरचौका, मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर का। इसके बाद दूसरा स्थान आप लोगों को देखने को मिलता है सरगुजा। सरगुजा का जगह है रामगढ़ की पहाड़ी। कल के मैंने अपने सुबह के लेक्चर में बताया था कि सरगुजा की रामगढ़ की पहाड़ी में आप लोगों को कालिदास ने मेघदूतम की रचना की थी। ये मैंने कल नहीं बताया था, बहुत दिन पहले बता चुका हूँ, है ना। तो रामगढ़ की जो पहाड़ी है उसमें कालिदास ने अपने मेघदूतम की रचना की और रामगढ़ की पहाड़ी को स्वर्ग का द्वार कहा था। ये कल हम रिवाइज भी किए थे, हाँ ये चीज़ सही है, है ना। तो रामगढ़ की पहाड़ी में आप लोगों को अलग अलग गुफाएं दिखती हैं। क्या क्या गुफा है? एक है सीता बेंगरा, एक है लक्ष्मण बेंगरा, लक्ष्मण बेंगरा, और एक है हाथी पोल की गुफा, है ना, हाथी पोल की गुफा। मतलब यहाँ से आप लोगों को हाथी पूरा पार हो जाता है वैसा वाला चीज़ है भाई, ये जगह है। और है किष्किंधा गुफा, ये चीज़ है, है ना। तो ये चीज़ें वहाँ पर मुख्य रूप से आप लोगों को देखने को मिलता है। कहाँ पे? रामगढ़ की पहाड़ी में। तो दूसरा डेवलप किए जाने वाला प्लेस कौन सा है? रामगढ़ की पहाड़ी। क्योंकि यहाँ पर माना जाता है कि सीता मा, सीता माता, लक्ष्मण जी, राम जी, इन सभी का निवास स्थान था। अलग अलग उन्होंने अपने लिए प्राकृतिक रूप से जो खोह है उन स्थानों को अपने रहने के लिए डेवलप किया था और वहाँ पे वो लोग रहते थे, ठीक है ना। तो सीता बेंगरा और लक्ष्मण बेंगरा की ये कहानी है। इसके बाद आप देखेंगे तो राम जी आगे चले और आगे चलकर उन्होंने एक जगह का रायगढ़, रायगढ़ में उन्होंने जब माता सीता को प्यास लगी तो अपने तीर से उन्होंने एक जगह पर जल का उद्गार किया। जिस जल का उद्गार किया तो वो जगह आज कहलाती है राम झरना। ये किंवदंती से ये कहानी जुड़ी है। तो राम कथा छत्तीसगढ़ में जैसे चलती आई है, क्योंकि हमने देखा कि वेदों का संकलन भी श्रुति परंपरा से हुआ है। लोगों ने सुन सुन के सुन सुन के सुन सुन के समय के साथ साथ उनका संकलन स्टार्ट हुआ। धीरे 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 करते करते अलग अलग तरीके से वेदों का संकलन हुआ, रामायण का संकलन हुआ, महाभारत का संकलन हुआ। तो सब एक लंबी परंपरा में है। तो ऐसे ही छत्तीसगढ़ की जन किंवदंतियों में क्या चलता है कि ये जो राम झरना है ये कैसे उद्गार हुआ इसका। राम जी ने सीता जी, सीता मैया को जब प्यास लगी तो उन्होंने क्या किया कि इस झरने को अपने बाण से मारकर शुरू किया था। तो ये राम झरना उसके नाम से है, ऐसा कहा जाता है। चतुर्थ स्थान पर आप लोगों को देखना है जांजगीर चांपा जिले में स्थित खरौद, ठीक है ना, खरौद का। खरौद को कहा जाता है कि ये खर और दूषण नामक दो जो लोग थे, राक्षस साम्राज्य वाले लोग थे, खर और दूषण का ये साम्राज्य था, है ना, जिनको यहाँ पर क्या किया है हमारे जो श्री रामचंद्र जी हैं उन्होंने इनको यहाँ से इस इनके साम्राज्य को समाप्त किया। ये राक्षस वंश लोग, ये राक्षस लोग थे ऐसा बोलते हैं, है ना। तो इनको राम जी ने वहाँ से क्या किया था, एलिमिनेट किया था। अब एलिमिनेट किया, अब इसके बाद फिर यहाँ पर क्या हुआ कि अब राम जी, राम जी ने उनको हटा दिया, तो राम जी के जो आराध्य हैं वो कौन है, शिव जी हैं, है ना। तो राम जी के आराध्य शिव जी के नाम से लक्ष्मण जी द्वारा, है ना, लक्ष्मण जी द्वारा सवा लाख छेद वाले, है ना, सवा लाख छेद वाले ऐसा एक शिवलिंग बनाया जिसमें सवा लाख छिद्र है, है ना। तो इसको हम बोलते हैं क्या, लाखा चाउर मंदिर, लाखा चाउर। छिद्र किसके समान है, चावल के दानों के समान है, तो इसलिए हम इनको क्या बोलते हैं, लाखा चाउर मंदिर बोलते हैं। और इसी को कहा जाता है लक्ष्मणेश्वर मंदिर। क्या, लक्ष्मणेश्वर मंदिर, ठीक है, लक्ष्मणेश्वर मंदिर, ठीक। तो इसके जो गर्भगृह में, इस पे गर्भगृह में क्या है, लक्ष्मणेश्वर मंदिर के गर्भगृह में क्या है भैया, आप लोगों का महादेव का मूर्ति है, महादेव का शिवलिंग है, ठीक है ना। ये हो गया। इसके बाद फिर जांजगीर चांपा में ही आप लोगों को कल जो हमारे मुख्यमंत्री जी जिस जगह पर पूजन अर्चन के कार्यक्रम में गए थे, जिस जगह की महिला, जिस जगह की आदिवासी महिला की मूर्ति स्वयं भगवान श्री राम के दरबार में लगाई जा रही है, है ना, उस जिनकी जो मंदिर है वो वहाँ बनाया जा रहा है, उस महिला का नाम है सबरी। माँ सबरी के जूठे बेर का प्रसंग मुझे लगता है कि हर एक भारतीय को पता होगा, है ना। तो ये माँ शबरी के जो शिवरी नारायण के जो समय थे, है ना, उस समय को यहाँ पर इंगित किया गया है। शिवरी नारायण को उससे मतलब कि जोड़ा जाता है कि ये वही जगह है जहाँ पर सबरी के जूठे बेर राम ने खाए थे, ठीक है ना। तो ये जगह हो गई। इसके बाद फिर आप लोगों को देखने को मिलता है जो कितने स्थान हो गए, चार के बाद पांच स्थान हो गए। छठवां स्थान आपको देखने को मिलता है बलौदा बाजार। बलौदा बाजार का क्षेत्र आप लोगों को दिखाई दे रहा है, किसका आश्रम है यहाँ पर, वाल्मीकि ऋषि का आश्रम है। ये रामायण के आगे की घटना है, वाल्मीकि ऋषि आश्रम की घटना है ना। वाल्मीकि ऋषि आश्रम बोलते हैं, या तो फिर इसी को आप लोग तुरतुरिया आश्रम भी बोलते हैं, तुरतुरिया आश्रम भी बोलते हैं, और आजू बाजू के ग्रामीण जन उसे तुरतुरिया धाम कहते हैं, है ना, तुरतुरिया धाम कहते हैं। ऐसा है कि लव कुश का जो जन्म है वो कहाँ हुआ था, इसी वाल्मीकि आश्रम में हुआ था, इसी वाल्मीकि आश्रम में हुआ था। तो ये जगह हमारे जो ऐसा है कि लव कुश की जन्मभूमि हो गई और छत्तीसगढ़ भगवान राम का ननिहाल हो गया, है ना।
समझ आ गया? इसके बाद फिर आप लोगों को एक नई जगह देखने को मिलती है। जगह का नाम है धमतरी जिला। धमतरी जिला में आप लोगों को एक पर्वत का नाम दिखाई देता है, जिस पर्वत में है सिहावा पर्वत, है ना। सिहावा पर्वत, श्रृंग पर्वत, और इसी पर्वत पे रहते थे हमारे श्रृंगी ऋषि जी, ठीक है ना। श्रृंगी ऋषि जी, श्रृंगी ऋषि जी रामायण काल में अपने एक विशिष्ट जो महत्व है वो रखते हुए श्रृंगी ऋषि जी को ही क्या माना गया, श्रृंगी ऋषि जी के ही आशीर्वाद स्वरूप, आशीर्वाद स्वरूप दशरथ को चार पुत्र प्राप्त हुए, है ना। ऐसा यहाँ की कहानियों में लिखा हुआ, यहाँ की कहानियाँ कहती हैं, है ना। दशरथ को चार पुत्र जो प्राप्त हुए तो उन चार पुत्रों का जो आशीर्वाद था, जो आशीर्वाद वो किस किन्होंने प्रदान किया था, श्रृंगी ऋषि जी ने प्रदान किया था, ठीक है ना। क्योंकि वाल्मीकि जो हैं वो राम के गुरु भी रहे, तो इसीलिए वाल्मीकि जो संबंधित है, वाल्मीकि जी और श्रृंगी ऋषि जो संबंधित है, ये आजू बाजू के हो सकते हैं, इस चीज़ को नकारा नहीं गया, है ना। और इसके साथ साथ यदि आप मेरे व्लॉग्स वगैरह में देखे होंगे, तो अगर आप लोगों ने व्लॉग वगैरह देखा होगा तो श्रृंगी ऋषि जो पर्वत है, तो श्रृंगी ऋषि जो पर्वत है ये सिहावा क्षेत्र में है, सिहावा नगरी का हिस्सा है। और श्रृंगी ऋषि पर्वत के हिस्से ही उद्गम होता है हमारे छत्तीसगढ़ की सबसे लंबी बहने वाली नदी, छत्तीसगढ़ की सबसे मतलब पूजनीय नदी महानदी का, श्रृंगी ऋषि पर्वत से ही, है ना। इसी सिहावा पर्वत से इसका उद्गम होता है जो महानदी है उसका। अब महानदी से यहाँ इस श्रृंगी ऋषि के पर्वत यहाँ पर है और इसी के आसपास आप लोगों को पर्वतों में सप्त ऋषि के आश्रम देखने को मिलते हैं। अगस्त ऋषि, मार्कंडेय ऋषि और क्या मुचकंद आश्रम, बहुत सारे आश्रम आप लोगों को यहाँ पर देखने को मिलेंगे। तो इसे हम सप्त ऋषि स्थल भी कहते हैं, ठीक है ना। श्रृंगी ऋषि को सप्त ऋषि स्थल भी कहते हैं, याद रखना। वहाँ पर सप्त ऋषियों का क्या है भाई, अलग अलग आश्रम बना हुआ है। अभी भी मतलब छत्तीसगढ़ पर्यटन मंडल जो है उन सप्तऋषि स्थल को, सप्तऋषि आश्रम स्थल को अपने बोर्ड में दर्शाता है, है ना। आप लोग जाएं तो वहाँ जरूर जाएं। धमतरी के बाद फिर आप लोगों को एक जगह दिखती है कांकेर में। कांकेर में आप लोगों को दिखाई देता है क्या, पंचवटी। पंचवटी, कांकेर में पंचवटी का जिक्र हुआ है और इसी पंचवटी से माँ सीता का हरण हुआ था। सीता हरण की जो घटना हुई वो कहाँ हुई, पंचवटी में हुई। जब इस चीज़ की दंडकारण्य कांड में जब चर्चा हुई तो दंडकारण्य कांड में ये चीज़ बताया गया कि घने जंगलों के बीच में क्या हुआ कि पंचवट, पंचवट अर्थात पांच वटों का जहाँ समूह है वहाँ पर माँ सीता का आ, क्या था, स्थान था। और वहीं से जो राम है, जो रावण है उसने क्या किया है, इनका हरण किया है। क्या किया है जी, हरण किया है। और आगे चलकर आप लोगों को क्या देखने को मिलता है, आगे चलकर आप लोगों को यहीं से क्या समझ आता है, जो पंचवटी के जस्ट आगे, कांकेर के आगे एक जो क्षेत्र है उसका नाम है कोंडा गांव। कोंडा गांव में आप लोगों को फरस गांव बोल के एक जगह है और वहाँ पर आप लोगों को देखने को मिलता है जटायु शिला। इस जटायु शिला को जटायु महाराज, जिन्होंने पक्षीराज जिन्हें कहा जाता है, तो उस जटायु के क्षेत्र के रूप में जाना जाता है। और यहाँ पर जटायु शिला जो है ये उसी चीज़ का द्योतक है कि जटायु महाराज इसी शिला पर थे जब वो माता सीता के लिए लड़ाई किए थे, है ना। उन्होंने रावण से माता सीता को छुड़ाने के लिए लड़ाई की थी और यही जटायु शिला है जहाँ पर उन्होंने अपने अंतिम जो प्राण जो है वो त्यागे थे, है ना। तो ये जटायु शिला उस चीज़ के लिए फरस गांव कोंडा गांव में ये चीज़ है, लेकिन ये हमारे उसका पार्ट नहीं है, ये हमारे एक्स्ट्रा उसमें आता है, है ना, मतलब कि इक्यावन स्थलों में आता है। इसके बाद आठवें के बाद नौवां जो स्थल है ये है बस्तर का रामा राम, बस्तर का रामा राम, है ना। बस्तर का रामा राम जो है यहाँ पर अंतिम में, सॉरी बस्तर नहीं, इसको सुकमा बोलेंगे जी, सुकमा, सुकमा का रामा राम जो है यहाँ पर श्री राम ने अपने अंतिम जो है वो रामा राम में जो उन्होंने क्या बनाया था, एक बनाया था शिवलिंग, और यहीं से पूजा करके गोदावरी नदी के उस पार वो गए थे। कहाँ गए थे? गोदावरी नदी के पार। और गोदावरी नदी के पार वो रामाराम में ही शिवलिंग की स्थापना करके गए हुए थे। और अभी आप लोगों को पेपरों में अलग-अलग जगह पे इंजरम की भी जो घटना है वो देखने को मिल जाती है, है ना। तो रामाराम वहाँ पर अंतिम स्थान है इस पूरे हमारे किसका टोटल टोटल किसका जी, क्या बोलते हैं इसको, हमारे राम वनगमन पथ का, ठीक है। तो ये सारी चीज़ें आप लोगों को याद होना चाहिए। नौ जगह है ना, इन नौ जगहों के बाद आप लोगों को कुल इक्यावन स्थलों को ध्यान रख लेना चाहिए। इक्यावन स्थल कहाँ कहाँ है, कैसे कैसे हैं, वो सारी चीज़ मतलब मैं कोशिश करता हूँ एक बार बताने का, आपको समझ आ जाए तो अच्छी बात है, और नहीं तो फिर आप लोगों को प्रैक्टिस करना पड़ेगा। हम बहुत ईजी करते हैं, हम छत्तीसगढ़ के मैप को उसके संभागवार अलग कर देते हैं। तो संभागवार अलग करते हैं तो सबसे पहले हम देखते हैं छत्तीसगढ़ में श्री राम जी ने कहाँ से प्रवेश किया था। श्री राम जी ने प्रवेश किया था सरगुजा से। तो सबसे पहले हम सरगुजा का निर्माण कर लेते हैं। यह हो गया सरगुजा संभाग। सरगुजा संभाग में भरतपुर चिरमिरी, फिर आप लोगों का कोरिया, फिर आप लोगों का सूरजपुर, फिर आप लोगों का बलरामपुर, फिर आप लोगों का जसपुर, ठीक है। ये हो गया, ये बन गया आप लोगों का, ठीक है ना। तो M C B, M C B ये है मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर। इस एम सी बी में कितने स्थलों को चिन्हित किया गया है? कुल मिलाकर चार पांच स्थल हैं। तो इनमें से सबसे पहला जो स्थल है वो तो बट ऑब्वियस सीतामढ़ी घाघरा ही रहेगा, सीतामढ़ी घाघरा है ना, सीतामढ़ी हर चौका जिसे बोलते हैं, ये पहला स्थल ही रहेगा। दूसरा स्थल यहाँ पे माना गया है कोटाडोल को। इसे राम के समय का स्थल मानकर हम क्या करने वाले हैं, डेवलप करने वाले हैं। इसके बाद फिर हम अमृत धारा, सीतामढ़ी छतौड़ा, यहाँ पर सिद्ध बाबा आश्रम भी है, सिद्ध बाबा आश्रम, ठीक है। और फिर देवसील। ये आप लोगों को पांच जगह कहाँ पे दिख रहा है भाई? मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर में, एक दो तीन चार और ये पाँच, ठीक है ना। इसके बाद फिर कोरिया में आप लोगों को देखने को मिल रहा है रामगढ़, क्या है? रामगढ़। फिर आप लोगों को सूरजपुर में देखने को मिल रहा है क्या? रक्सगंडा। रक्सगंडा के बारे में मुझे कहानी बताई कि रक्सगंडा वो स्थल है सर जहाँ पर क्या हुआ कि राम भगवान ने बहुत से जो असुर लोग हैं उनका क्या किया था जी, उनको जो क्षेत्र है इस क्षेत्र को उन्होंने क्या किया, असुरों से मुक्त किया। तो यहाँ पर रक्सगंडा को ऐसा माना गया है कि यहाँ पे जो असुरों को, असुरों की हड्डियों से, है ना, राक्षस की हड्डियाँ, उससे ये शब्द उससे ये शब्द निकल कर आया है रक्सगंडा, ठीक है ना। तो यहाँ पर बहुत से राक्षसों की हड्डियों का ढेर है ऐसा माना जाता है, और इसीलिए इस जगह का नाम क्या है भाई? रक्सगंडा। इसके बाद आप लोगों को सूरजपुर में देखना है तो सूरजपुर में आप लोगों को दिखता है बहुत सारा जगह। सबसे पहले देवगढ़, फिर महेशपुर, देवगढ़, महेशपुर, बंदरकोट। बंदरकोट की कहानी मुझे सुनाई थी, मैं भूल गया, है ना। बंदरकोट, मैनपाट, मैनपाट, मंग, रेलगढ़, इस पूरी जो जगह है ना, इन इन सब जगहों का जिक्र क्या बोलते हैं, इन पुस्तकों में है। इन पुस्तकों में आप लोगों को उन पूरी जगहों का जिक्र देखने को मिलता है। हर जगह के बारे में क्या कहानी है, क्या कैसे यहाँ पर राम जी जुड़े हुए हैं, इसके पूरे जिक्र आप लोगों को पुस्तक में देखने को मिलता है। मैं कल पुस्तक देख रहा था, मुझे बहुत ही आनंद महसूस हुआ। मतलब मैं इतने ऑथेंटिक चीज़ को देख पा रहा हूँ, मुझे बहुत अच्छा लग रहा था। तो आप लोग भी कभी कोशिश कीजिए कि ऐसी चीज़ें मिल जाएँ। फिर हम देखते हैं जशपुर। जशपुर में आप लोगों को किलकिला, किलकिला नामक जगह है, वहाँ पर राम जी का संबंध बताया जाता है। फिर सारासोर है जो राम जी से संबंधित एक स्थल है। ये आप लोगों के लिए जो कुल सरगुजा संभाग में जितने भी स्थल हैं उन सभी की बात हो गई है। ये है आप लोगों का सरगुजा जिला, ये है आप लोगों का जशपुर जिला। बलरामपुर में कुछ भी नहीं है, ये देख लो यहाँ पर बलरामपुर में राम जी से संबंधित कुछ भी नहीं है। ये है आप लोगों का सूरजपुर, सूरजपुर में है रक्सगंडा। ये है आप लोगों का क्या, कोरिया। कोरिया में है आप लोगों के पास क्या, रामगढ़। ये है मनेंद्रगढ़ चिरमिरी भरतपुर। तो आप लोगों को ये सारी चीज़ें यहाँ पे दिख गई, ठीक है ना। इसके बाद फिर अगर हम देखें तो सरगुजा के नीचे आता है बिलासपुर। बिलासपुर को भी ड्रॉ कर लेते हैं सेम पैटर्न में, नहीं बड़ा कर देते हैं जी हम लोग, छोटा कर देते हैं। बिलासपुर को भी ड्रॉ कर लेते हैं। तो बिलासपुर में कौन कौन सा जिला है हमारे पास? बिलासपुर में स्वयं बिलासपुर, उसके बाद फिर हमारा मुंगेली, तो मुंगेली, बिलासपुर, और अभी अभी इससे अलग क्या किए हैं हम, बिलासपुर, बिलासपुर से अलग करके बनाए गौरेला पेंड्रा मरवाही। गौरेला पेंड्रा मरवाही के बगल में है अपना कोरबा। कोरबा के नीचे पूरा ये जिला था, क्या था नाम था इसका, जांजगीर चांपा, जो कि पूरा अंतिम तक था। जांजगीर चांपा को दो जिले में तोड़ दिए, एक किए गया जांजगीर चांपा, एक किए गया सक्ती, और अब बच गया हमारे पास क्या, रायगढ़ पूरा पूरा इटसेल्फ, है ना। तो ये आप लोगों को दिख रहा है क्या हमारे पास जो टोटल जिला है वो एक दो तीन चार पाँच छः सात। नामकरण कर लेते हैं। सबसे पहले है हमारे पास मुंगेली, ये है हमारे पास गौरेला पेंड्रा मरवाही, ये है हमारे पास स्वयं साक्षात बिलासपुर। बिलासपुर के बाद ये जगह का नाम क्या है, कोरबा। कोरबा के बाद इस जगह का नाम क्या है, जांजगीर और चांपा। जांजगीर चांपा के बाद इस जगह का नाम क्या है, रायगढ़। और जांजगीर चांपा से लगा हुआ जो उसका पड़ोसी जो टूट कर बना है उसका नाम है शक्ति, है ना। रायगढ़ बाहर क्यों लिखे हैं, रायगढ़ भी अंदर ही लिख लेते हैं, रायगढ़। इस तरीके से ये हो गया। तो अब यहाँ पर क्या क्या जगह है, तो बिलासपुर में जो जगह है, बिलासपुर में जो जगह है उस जगह का नाम है मल्हार। क्या है भाई, मल्हार, राम जी से संबंधित है ऐसा बोल रहे हैं ना। जांजगीर चांपा में तो अभी अभी आपको बताया, एक क्या है खरौद, जो खरदूषण के नाम पे खरौद नाम है भाई, और एक है जांजगीर चांपा। जांजगीर चांपा का शिवरी नारायण, जांजगीर चांपा लिखा रहा है ये भी, शिवरी नारायण, शिवरी नारायण, ठीक है ना। ये दो जगह है। फिर आप लोगों को शक्ति, शक्ति में आप लोगों को क्या दिख रहा है, चंद्रपुर, शक्ति में चंद्रपुर। ये आप लोगों को एक दो तीन चार, चार जगह आप लोगों के कहाँ से संबंधित है, आप लोगों के बिलासपुर संभाग से संबंधित है। अब हम बात करते हैं रायपुर और दुर्ग। तो दुर्ग संभाग में आप लोगों को जानकर हैरानी होगी कि दुर्ग संभाग में कहीं पे भी अलग से राम जी के उसमें नहीं आया है, है ना। तो दुर्ग संभाग तो पढ़ना ही नहीं है, सीधे पढ़ते हैं रायपुर संभाग। तो रायपुर संभाग में बहुत सारी जगह आ जाती है, देख लेते हैं, है ना। तो रायपुर संभाग में आपको सबसे ऊपर क्या दिख रहा है, बलौदा बाजार। बलौदा बाजार के साथ आप लोगों को दिख रहा है महासमुंद। महासमुंद के साथ आप लोगों को दिख रहा है क्या, रायपुर। तो ये आप लोगों का बलौदा बाजार, ये महासमुंद, ये रायपुर, ठीक है। और इसके रायपुर के साथ आप लोगों को यहाँ दिख रहा है गरियाबंद और ये दिख रहा है धमतरी। इतना सारा चीज़ हो गया, ठीक है ना। तो अब यहाँ पर जगह पहले नाम लिख दें, रायपुर, बलौदा बाजार, अरे अरे महासमुंद। महासमुंद का नाम महासमुंद इसलिए पड़ा है क्योंकि वहाँ पे समुद्रगुप्त ने क्या डाला था, डेरा डाला था। उसके बाद ये जगह है गरियाबंद, ठीक है। इसके बाद इस जगह का नाम है धमतरी, ये जगह हो गई। तो बलौदा बाजार में यदि आप देखेंगे तो बलौदा बाजार में श्री राम से संबंधित स्थल का नाम क्या है भाई? धमनी, पलारी और नारायणपुर। धमनी, पलारी और नारायणपुर, ये तीन जगह कहाँ पे है? बलौदा बाजार से संबंधित है। इन तीन जगहों को वहाँ हमको क्या करना है जी, विकसित करना है। अगर हम महासमुंद में बात करें तो महासमुंद में तो एक बड़ी फेमस जगह है सिरपुर, है ना, महासमुंद में सिरपुर है। रायपुर में आप लोगों ने अभी अभी देखा क्या है, आरंग और एक है चंपारण, जिसमें चंपकेश्वर महादेव का स्थापना किया गया। आरंग मतलब ये है चंदखुरी, है ना। आरंग को राजा भानुमंत की राजधानी भी कहा जाता है। ये चंदखुरी आरंग, इसको समझ लो, है ना। तो हम आरंग और चंदखुरी को एक साथ एक आरंग के उसमें विकास कर रहे हैं। गरियाबंद में देखें तो गरियाबंद में फिंगेश्वर महादेव स्वयं, तो फिंगेश्वर, तो ये। इसके बाद फिर धमतरी में देखें तो धमतरी में मधुबन में एक बहुत अच्छा रमणीय स्थल है। आप लोग कभी मधुबन आए, वहाँ पे मंदिर बहुत अच्छा है, है ना। तो आप लोग वहाँ पे पूरा का पूरा पेड़, वट वृक्ष, हर साइड पेड़ ही पेड़ दिखता है आप लोगों को, मज़ा आ जाएगा, ठीक है ना। फिर है अतरमरा, अतरमरा को अतरपुर के नाम से भी देखा गया है, है ना। और एक है सीता नदी अभ्यारण्य। यहाँ पर इसको सीता नदी को इसी से, सीता मैया से ही समीकृत किया गया है, है ना। माँ सीता, इसमें माँ सीता का ये मतलब कि वो था, प्रिय स्थल था, तो इसे सीता नदी इस नाम दिया गया है, ऐसा बोल रहे हैं, है ना। फिर आप लोगों को पूरा का पूरा क्या जाता है, बस्तर संभाग। बस्तर संभाग में भी चूँकि दंडकारण्य का प्रमुख हिस्सा क्या है भाई, बस्तर संभाग है। तो बस्तर संभाग में आप लोगों को क्या दिखना है, कांकेर। सबसे पहले तो कांकेर आ जाएगा। कांकेर के बाद कोंडागांव, कोंडागांव के बाद आप लोगों को क्या देखना है, नारायणपुर। नारायणपुर के बाद आप लोगों को कनेक्ट हो रहा है क्या, बस्तर स्वयं।
है ना। यहाँ पे बस्तर, ये मैप यहाँ पर छोटा सा क्लिंज है। बस्तर के साथ यहाँ पे दंतेवाड़ा आप लोगों को जुड़ जाता है, दंतेवाड़ा के साथ सुकमा यहाँ पे जुड़ जाता है, और जो कोंडा गांव है, इस कोंडा गांव से कनेक्ट होता है क्या हमारा बीजापुर। बीजापुर और कोंडा गांव कनेक्ट होते हैं, लेकिन हमारा जो बस्तर है वो नारायणपुर से कनेक्ट नहीं होता है। तो ये कुछ ऐसा बनता है, ठीक है। तो ये आप लोगों को मैप याद रहना चाहिए। चलो मैपिंग कर लीजिए। अब नाम लिख देते हैं, कांकेर, कोंडा गांव, इस जगह का नाम है नारायणपुर, इस जगह का नाम है बस्तर स्वयं, इस जगह का नाम है दंतेवाड़ा, इस जगह का नाम है सुकमा, और इस जगह का नाम है बीजापुर। कोई ज़िला भूला तो नहीं मैं? कोई ज़िला भूल गया हूँ तो आप लोग कमेंट कीजिएगा, बताइएगा, ठीक है। तो कांकेर में आप लोगों को देखने को मिलता है कंक ऋषि का आश्रम, जिसके नाम पर ये जगह का नाम है, है ना। कांकेर का जो नाम है वो कंक ऋषि आश्रम के नाम पर ही पड़ा है, ऐसा मानते हैं, ठीक है। कोंडा गांव में आप लोगों को देखने को मैं अभी बताया थोड़ी देर पहले, एक जगह है Jatayu Shila. Jatayu Shila on the way है। आप लोग अगर कभी जाएं, बस्तर तक जाएंगे तो जटायु शिला जो है वो जस्ट ये मेन नेशनल हाईवे है, नेशनल हाईवे से ऐसा कटा हुआ एक जगह है। यहाँ पर नेशनल हाईवे में बोर्ड भी लिखा है जटायु शिला बोल के, चले जाना, घूम के आना एक आध बार, ठीक है। डरना मत, नक्सली वक्सली कुछ नहीं करेंगे। जटायु शिला ये है फरस गाँव में, फरस गाँव में मैं नेशनल हाईवे का जगह है ये। फिर यहाँ पर आप लोगों को एक जगह देखने को मिलती है गढ़ धनोरा। गढ़ धनोरा भी नेशनल हाईवे है। नेशनल हाईवे से ऐसे अंदर जाएंगे तो मुश्किल से यहाँ से दो किलोमीटर का जगह है गढ़ धनोरा, वहाँ पे भी जाके देख सकते हो, ठीक है। तो गढ़ धनोरा ये वो जगह हो गई। फिर आप लोगों को बस्तर में तीन जगह देखने को मिल रही है। बस्तर में एक जगह है चित्रकूट, क्या है भाई? चित्रकूट। फिर दूसरी जगह है नारायणपाल। नारायणपाल का जो मंदिर है वहाँ पे पूजा की थी भगवान ने, ऐसा बोलते हैं। फिर आप लोगों को तीरथगढ़, तीरथगढ़ वाटरफॉल है, ठीक है ना, तीरथगढ़ में वाटरफॉल है, ये जगह हो गई। फिर आप लोगों को नारायणपुर में यदि आप देखें तो नारायणपुर में स्वयं नारायणपुर, नारायणपुर में स्वयं नारायणपुर, इसे रक्षा डोंगरी भी कहा जाता है। रक्षा को अगेन राक्षस से वो किया गया है, समीकृत किया गया है, और डोंगरी का अर्थ पहाड़ होता है, तो राक्षसों की पहाड़ी अर्थात रक्षा डोंगरी। और छोटे डोंगर, छोटे डोंगर यहाँ पे भी आप जा सकते हैं, ये भी अच्छी जगह है, ठीक है ना। तो इन दोनों जगह को वहाँ पे समीकृत किया गया है। दंतेवाड़ा में आप लोगों को तीन चीज, तीन जगह बनाए गए हैं, बारसूर, बारसूर में आप लोगों को बहुत से अलग अलग प्रतिमाएं दिख जाएंगी। दंतेवाड़ा में आप लोगों को देखता है स्वयं दंतेश्वरी मंदिर का एक स्थल है। और गीदम, गीदम में जो पक्षीराज जटायु हैं, है ना, पक्षीराज जटायु हैं, उनका जो क्षेत्र है, उनका जो राजधानी था जटायु राज का, वो शायद गीदम था। ये गिद्ध के नाम पे ही इस जगह का नाम गीदम है, ठीक है ना। ये गिद्ध के नाम पे ही, जटायु राज जी गिद्ध प्रजाति के थे, तो ये गीदम उन्हीं की राजधानी थी, ऐसा मानते हैं पुराने कथा कहानियों के हिसाब से, ठीक है। तो ये हो गया आप लोगों का पूरा इक्यावन स्थल आप लोगों के लिए, है ना। ये इक्यावन स्थल में, अरे सुकमा छूट गया भाई, सुकमा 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 में एक जगह, सुकमा में दो जगह है, इंजरम, इस जगह का पेपर में अभी कल परसों छपा था, नवभारत में भी छपा है, और किसमें छपा है, नवभारत में। और अभी राम जी का जो हुआ तो नवभारत और हरिभूमि मेरे घर में आता है, दोनों में से किसी एक में छपा हुआ है, है ना। तो इंजरम के बारे में भी दिया हुआ है। और कोंटा अंतिम वो स्थल रामाराम, जहाँ पर राम भगवान ने पूजा की थी, तो कोंटा में रामाराम, ये लिख लो भाई, ये हो गया। तो इस प्रकार से आप लोगों को जो श्री राम की जो राम कथा है, उस राम कथा के बारह वर्ष में आप लोगों को बारह वर्ष के अंतर्गत इतने सारे स्थल देखने को मिलते हैं, ठीक है ना। इतने सारे स्थलों में आप लोगों को श्री राम के कहीं ना कहीं अवशेष, श्री राम से जुड़ी कहानियाँ, श्री राम से जुड़े अलग-अलग लोगों के बारे में पता चलता है। आज भी आप यदि देखेंगे तो हमारे जो आदिवासी अंचल हैं उनमें बहुत से लोग अपने नाम के पीछे राम लगाते हैं, है ना। राम के नाम की महिमा इतनी ही है कि उसको आज भी मतलब आदिवासी समाज हो, चाहे जो आर्य समाज हो, चाहे वो शहरी समाज हो, चाहे वो ग्रामीण समाज हो, हर जगह पे व्यक्ति अपने नाम के पीछे राम लगा ही लेते हैं। कुछ नाम एक्सेप्शनल होते हैं, लेकिन मोस्ट ऑफ द लोग नाम के पीछे राम लगा ही लेते हैं, है ना। तो ये राम के नाम की महिमा है। और आप लोगों के सामने पूरा का पूरा इतिहास और उनसे संबंधित छत्तीसगढ़ में जो रामायण है, छत्तीसगढ़ में जो स्थल हैं, जिन स्थलों का विकास हम कर रहे हैं, इसके अतिरिक्त और भी स्थल हैं, मैं ये भी बता रहा हूँ, ठीक है ना। और भी स्थल हैं, हमने केवल इक्यावन स्थल, चूँकि दो पुस्तकों को हमने क्या किया है, आधार भूत किया है, है ना। दो पुस्तकें कौन कौन सी हैं भाई, हमारी रामायण की दंडकारण्य रामायण और एक है छत्तीसगढ़ रामायण में वनगमन, सॉरी राम वनगमन पथ में, राम पर्यटन में जो रामायण है वो डॉक्टर हेमू यदु की पुस्तक। तो इन दो को हमने क्या किया है भैया, रामायण को इसके लिए पूरा आधार माना है। तो हमने टोटल इक्यावन स्थल ऐसे हैं जिन्हें हमने पुराण, और इन पुस्तकों में, है ना, पुराण और पुस्तकों में हमने क्या किया है, समीकृत किया है, उनको एक दूसरे से मेल किया है कि हाँ ये जो लिखा है वो यही चीज़ है। तो ये सारी चीज़ें हैं। इसके अतिरिक्त और भी स्थल हैं, इसके लिए आप लोगों को इन पुस्तकों को देखना पड़ेगा, इन पुस्तकों को पढ़ना पड़ेगा। मैंने खुद भी नहीं पढ़ा है अभी तो, इसलिए मैं नहीं बोल सकता हूँ। बाकी इन पुस्तकों को पढ़ के आप लोग और ज़्यादा अच्छा ज्ञान रामायण के ऊपर ले सकते हैं। ठीक है, तो ये रहा राम की कथा छत्तीसगढ़ में जो मैंने आप लोगों को एपिसोड बोला था वो। और I hope आप लोगों को ये चीज़ पसंद आया होगा। तो ज़्यादा से ज़्यादा अपने पढ़ाई करो और अपने पढ़ाई के लिए इसका ज़्यादा से ज़्यादा उपयोग करो। ठीक है, मिलेंगे अगले किसी वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद। तैयारी करते रहिए और अपने आप को बेस्ट करने की कोशिश कीजिए। चलिए, धन्यवाद, जय हिंद।